हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम निखिल है और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल के उपर दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि निफ्टी के अंदर में एक पोजीशन रिव ही है निफ्टी में आपको दिख रहा है जैसे कि चार-चार लॉट जो है मैंने बाय किये हैं चार लॉट कॉल साइड के हैं और चार लॉट पुट साइड पे हैं इसका रिजन जो है दोस्तों निफ्टी अभी हल फिलाल कंप्रेशन जोन में चल रहा है कंप्रेशन यानि उसका जो मूव्मेंट का जो एरिया है वो एरिया धी धीरे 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 कम होता जा रहा है और जैसे ही ऐसे कभी भी आपको देखें निफ्टी या बैंक निफ्टी तो अपन क्या करते हैं कि दोनों तरफ यानि कॉल साइड का भी और पुट साइड का भी थोड़ा सा दूर दूर की स्ट्राइक का या आप चाहें तो इननमनी जो की स्ट्राइक है नस्दीक वाले उनके कॉल और पुट आप दोनों वाय कर लीजिए बराबर क्वांटिटी में इससे क्या होता है कि जैसे ही निफ्टी एक तरफ मोमेंट देगा या तो ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ तो अपने को आप कह सकते हैं कि मोमेंटम का उसमें फायदा मिल जाएगा या जिस तरफ भी निफ्टी भागेगा उस तरफ का जो अपना ऑप्षन है उसकी वैल्यू जाधा तेजी से बढ़ेगी इंस्टेट की जो डूसरी तरफ वाला जो आपका option है उसकी value जो कम होती है उतनी speed से कम नहीं होती जितनी speed से जिस तरफ nifty जा रहा है उस वाले option की value बढ़ती है तो यहां अपने को overall जो होता है दोस्तों वो profit होता है अब यहां जो मेरी position है दोस्तों वो मैंने 14450 का call और 14400 का put यह दोनों buy किये हैं चार-चार lot जैसे आप देख पा रहे होंगा उसमें 300 quantity आप देख रहे हैं अब अपने को weight करना है दोस्तों और वो weight देखते हैं निफ्टी अपने को कितनी देर कराता है अभी जो है दोस्तों मैंने मेरे group पे भी बताया है कि लगबग 480 का जो area है यह इसके लिए एक resistance zone है अगर यह इसको clear कर लेता है निफ्टी तो 40-50 points का यह move आराम से आपे दे सकता है अगर इसने इसको clear नहीं किया तो यह वापस नीचे 400 के area तक ज़रूर आएगा देखते हैं दोस्तों wait करते हैं position तो अपन ने बनाई है ऐसे दोस्तों यह जो strategy है इस strategy का जो नाम है वो बोलते हैं अपन long straddle जिसमें आप दोनों यानि एक तरफ call और एक तरफ put दोनों ही side के option आप buy कर लेते हैं और momentum का यहाँ पर आपको फायदा मिलता है एक चीज़ हाँ इसमें दोस्तों ध्यान रखिएगा कि यह जो strategy है इस strategy को आप जो expiry वाला दिन है expiry वाले दिन मत use करिए और अगर आप use कर रहे हैं तो same expiry वाली जो आप option है वो use मत करिए next expiry वाली option को आप use करिए क्योंकि जितना momentum आएगा उससे ज़्यादा तो आपका decay हो जाएगा दूसरे के अंदर और उसको वापिस grow होने में भी इतना time नहीं मिल पाएगा इसलिए same expiry वाला जो option है उसको use मत करिएगा expiry वाले दिन के लिए बाकी आप Wednesday तक आप use कर सकते हैं और try ये करिएगा कि Nifty का जो price चल रहा है उस price के आसपास वाला ही आप call or put buy करें अभी देखिए दोस्तों अपना जो overall position है वो minus में ही चल रही है क्योंकि जो अपने option लिया था एक थोड़ी सी value जादा हो गई थी हाला कि मैं लेना कम पे चा चल रहा है इसमें अब momentum इसमें आचुका है और निफ्टी एक side भगा call side के जो इसके option है वो बढ़ रहे हैं और put side के जो देखो दोस्तों कम हुए वो इतने कम नहीं हुए जितना call side का उपर भग गया तो अपने इसको लगबग 1200 क्या सपास जो अपना profit है इसमें book करके अप time लगेगा और इतना वेपर time नहीं है मैं actually मेरा business handle कर रहा हूं और मेरेको अभी इतना time नहीं है कि मैं इसको लेकर बैठा रहा हूं तो इसलिए मैं इतना मेरेको 1200 क्या सपास इसमें profit मिलेगा तो मैं इसको अपनी position को close कर दूँँगा लगबग आने में यह आया था भी बटो निकल गया चली कोई बात नहीं वेट करेंगे एक बार शायद और मौका मिलेगा अपने को आगया 700-800 क्या सपास और लगा के रख देते हैं दोस्तों देखते हैं फिर अरे एक वो और लगा हुआ है मेरा अल्रेड़ी इसलिए शायदे कैंसेल हुआ है एक इसमें लॉट अपने को कम करना पड़ेगा 300 में से 75 टूटिपाइफ किते पर लगाएं 51 पर तो मज़ा नहीं आएगा मतलब सी टूसी निकलेगा कॉस्ट कास्ट कास्वास ही जाएगा प्रॉपिट नहीं होगा वेट करते हैं दोस्तों 55 क्या सपास मेरा मूड है पहले वह पुराने ओर मैं दिखता हूं कैंसल कर देता हूं कि इनको कैंसल कर देते हैं कि एक लॉट वाले जॉडर है कि हजार बारा सो क्या सपास प्रॉफिट होगा तो दोस्तों मैं निकल जाऊंगा इसमें से और लगा के छोड़ देते हैं उपर आया था यह देखिए आप इसने सब्सक्राइबरेज है उसको भी टच किया और वहां से नीचे आ गया अब इसमें एक जो है दोस्तों उपर इसका 75-80 क्या सपास का रिजिस्टेंस मुझे लगता है कि एक जो कॉल आप्शन है वहां तक दोस्तों आया ओडर लगा देते हैं 55 का जैसे ही अपना एक ओडर दोस्तों यह एक्जेक्यूट हो जाएगा दूसरा ओडर अपन मार्केट पे निकाल देंगे कि पाया कि आने में है आने में है और यह हो गया दोस्तों चलिए अब दूसरा जो है उसको अपन मार्केट पे निकाल देंगे जो भी रिट मिलेगा अपने को यह हो गया 11 के आसपास अपने को रोट मिलाए तो दोस्तों टोटल जो अपना प्रॉफिट हुआ यह अल्मोस्त थाउजन रुपीस के आसपास का एंज होरे है कि यह गुग्रूप के उपर दोस्तों मैंने पोस्त कर दिया है कि मैंने पिजिशन को डिया है आप भी आगर जोइन करना चाहें तो यह ग्रोप है मेरा मार्डी 74 मार्कीट व किलिक अरो आप इसमें जोई पर सकते हैं आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और लॉंग स्ट्रेटल स्ट्रेजी कैसे वर्क करती है आपने देख लिया इसमें आपको सिर्फ मॉमेंटम का फायदा लेना है लेकिन जब भी ये स्ट्रेजी आप यूज करें तो ध्यान रखिएगा कि निफ्टी या बैंक निफ्टी या जो भी स्टॉक में आप इसको यूज कर रहे हैं वह एक कंप्रेशन जोन में हो कंप्रेशन जोन इन दा सेंस कि वह एक रेंज के अंदर भूम रहा हो जैसे ही वह रेंज को तोड़के भार आएगा आपका एक तरफ या तो कॉल या पूट दोनों मे वीडियो आपको पसंद आया होगा मिलेंगे अगले वीडियो में तब ते के लिए बाइबाइबाई